क्या आपके बच्चे बिल्कुल भी टिफ़िन नहीं खाते और उसे वापस ऐसे ही लाते हैं? तो आज की ये रेसिपी आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और बन जाएगी बहुत ज़्यादा इजी। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक अनियन को चॉप कर लिया है, दो शिमला मिर्च, एक गाजर को यहाँ पे और एक टमाटर को मैंने उसके शीट निकाल के यहाँ पे कट कर लिया है। थोड़े से यहाँ पे मटर भी मैंने ले लिए हैं। आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो उसे आप ले सकते हो। और यहाँ पे मैंने 50 ग्राम पनीर को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो एक पैन यहाँ पे मैंने रख लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा आपको ऑयल ऐड करना है, एक से दो चम्मच के करीब। यहाँ पे आपको ज़्यादा ऑयल ऐड नहीं करना है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो सबसे पहले आपको यहाँ पे गाजर और मटर को अच्छी तरीके से पका लेना है, क्योंकि इन्हें थोड़ा सा टाइम लगता है पकने के लिए। तो थोड़ी देर के लिए इसे मैं ढक दूँगी एक मिनट के लिए। तो देख सकते हो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पे दूसरी वाली वेजिटेबल ऐड करेंगे और इसे आपको फास्ट फ्लेम पे भूनना है, नहीं तो यहाँ पे हमारे टमाटर है थोड़ा सा गल जाएँगे और अनियन भी यहाँ पे पानी छोड़ देगा। तो यहाँ पे आपको इन्हें फास्ट फ्लेम पे ही भूनना है एक से दो मिनट के लिए। तो ये देखिए सारी वेजिटेबल यहाँ पे भून चुकी है। अब आपको ऐड करना है पनीर, कटा हुआ पनीर आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है और इसे आपको एक मिनट के लिए भून लेना है। तो देखिए पनीर को यहाँ पे ऐसे ही आपको टॉस कर लेना है थोड़ी देर के लिए। और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी थोड़े से स्पाइसेस, वन फोर चम्मच के करीब काली मिर्ची का पाउडर, स्वाद के अनुसार यहाँ पे आपको नमक ऐड करना है। और यहाँ पे कोई भी सीजनिंग आप ऐड कर सकते हो, ये मेरे पास पिज़्ज़ा की सीजनिंग है तो थोड़ा सा मैं ऐड कर लूँगी। और इसे अच्छी तरीके से आपको चला लेना है। स्पाइसेस आप आपके टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हो। तो थोड़ा सा यहाँ पे मैं चिली फ्लेक्स ऐड करूँगी वन फोर चम्मच के करीब। तो सारी वेजिटेबल यहाँ पे अच्छी तरीके से पक चुकी है और इन्हें मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में और अलग में रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तब तक हम यहाँ पे पॉकेट बना लेते हैं सैंडविच के लिए पॉकेट। तो यहाँ पे आटा मैंने गूंद लिया है, नॉर्मल आटा हमको रोटी के जैसे ही यहाँ पे गूंद लेना है। और यहाँ पे हमें दो पूरी जैसा बना लेना है। तो देखिए छोटी छोटी यहाँ पे हमें पूरियाँ बनानी है, बड़ी वाली नहीं बनानी है। तो ये वाला आपको साइज़ यहाँ पे रखना है पूरी का। तो पूरी मैंने यहाँ पे बेल लिए है। तो इसे ज़्यादा आपको बड़ी भी नहीं बेलनी है ना, यहाँ पे आपको छोटी बेलनी है। तो एक साथ में दोनों पूरियाँ यहाँ पे सेक लूँगी। इसे आपको फ्राई नहीं करना है, आपको तवे के ऊपर ही ये सेकना है। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी हो जाएगा। अगर आपने इसे फ्राई किया होता तो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता। तो देखिए ऐसे ही आपकी पूरी यहाँ पे फूलनी चाहिए। तो अच्छी तरीके से दोनों आपको अच्छी तरीके से सेक लेना है। तो पूरियाँ हमारी रेडी हो चुकी है और मसाला भी हमारा ऑलरेडी रेडी है। तो यहाँ पे आपको एक पूरी लेना है, उसे बीच में से आपको कट कर लेना है। तो चलिए इसे हम बीच में से कट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे फ्राई भी कर सकते हो।
तो ऐसे ही आपको बीच में से कट कर लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक पॉकेट बन चुका है। तो सारी पूरियाँ मैं ऐसे ही कट कर लूँगी, दोनों पूरियाँ। इसे भी मैं ऐसे ही कट कर लूँगी बीच से। आप एक बार इसे बच्चों को दीजिए टिफ़िन में, टिफ़िन पूरा फिनिश होके ही आपके घर में आएगा। तो मैं इसके अंदर थोड़ा सा केचप लगा दूँगी। केचप अच्छी तरीके से इसे आपको अप्लाई कर लेना है और जो आपने वेजिटेबल फ्राई करके रखा है उसे अच्छी तरीके से इसमें भर देना है। तो आ गया मेरा लंच बॉक्स। तो इसके अंदर आपको ऐसे ही इसे रख देना है। इसके साथ कोई भी सॉस वगैरह आप दे सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे चार बन के रेडी हो चुके हैं और ऊपर से थोड़ा सा मैं मेयोनीज़ लगाऊंगी और एक केचप यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऐड कर दूंगी। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और प्लीज़ इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए।